गुरुवार को एक बार पुना निगम भिलाई जोन एक की टीम द्वारा सुपेला बाजार का मिर्क्षन किया गया जहां यातायात वस्ता को बाधा पहुचाने वाले ऐसी दुकानदारों पर चरानी कारवाय की गई जो अपना सामान दुकानों के बाहर निकाल का रिवसाय कर रहे थे जिससे हर रोज बाजारों में यातायात का बुरा हाल हो जाता था नगरपालिक निकम भिलाई छेतर के आकास गंगा मार्केट में पार्किंग की समस्या जटिल बनती जा रही है जिसे देखते हुए नगरपालिक निकम भिलाई की टीम द्वारा गुरुवार की शाम आकास गंगा मार्किट का निरिक छंड किया गया इवं अपने अपने दुकानों से बाहर सडकों पर सामान निकाल कर वेवसाय कर रहे व्यापारियों एवं कंपनियों के प्रचार के लिए बड़े बड़े बोड सडकों पर लगाने वाले व्यापारियों एवं दुकानदारों पर सक्त कारवाई करते हुए प्रचार सामगरी को JCB से दोस्त किया गया एवं चेतावनी के साथ चालान भी किया गया तत्पश्चार सक्त सदों में व्यापारियों को समझाईश दी गई कि दोबारा ऐसा कृत्ति करते पाए जाने पर जिससे यातायाद व्यवस्था खराब हो रही हो ऐसी इस्तिती में अब कानूनी प्रक्रिया से भी व्यावसाईयों को गुजरना पड़ सकता है दिखे जहां पे शुपिलेक तो वैसे भी कंजेस्टेड मार्केट है और उस मार्केट में जो दुकानदार है वो अपने सामने समान को बाहर रख लेते हैं और उसको फैला कर व्यावसाई करते हैं जिससे कहीं कहीं यातायाद प्रभाविद होता है जिसके करवही के निर्दे कर रहते हैं ऐसे दुकानदारों के समानों को हटाया गया है उस पर करवाही की गई है और आगे भी सहर को सुवष्थित करने के लिए त्रेफिक भाग के समयनाय करते हुए करवाही किये जाने के प्लानिंग जो है वो चल रही है और जहां तक सुपिल संडे मार्केट की बा सिप्ट दिया जाए या तो फिर उनको जो खाली आगे की जगह है वहां पर उनको इस्थांतरन करने का जो काम है उसके पर चर्चा जो है उचल रही है एक लंबे समय से सुपेला आकाश गंगा एवं दक्षिन गंगोतरी मार्केट में पार्किंग व्यवस्था व्यवस्थितना होने की वज़े से मार्केट आए ग्रहकों को काफी दिक्टों का साम न करना पड़ता है जरूरी होगा कि जल्द ही शहर के सबसे व्यस्थितन बाजार में इन व्यवस्थाओं को दुरूस्थ किया जाए जिससे मार्केट के व्यापारियों सहीद ग्रहकों को भी एक सुविता जनक माहौल उपलब्द कराया जा सके ग्रेंडेसियन न्यूस के लिए विलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट